केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने रविवार को मणिपुर में चल रही सुरक्षा स्थिति की समीक्षा की और राज्य में शांति बनाए रखने के लिए सुरक्षा अधिकारियों को हर संभव कदम उठाने का निर्देश दिया। ये बैठक शाह ने महाराष्ट्र में अपनी चुनावी रैलियां रद्द कर मणिपुर लौटने के बाद की। सूत्रों के अनुसार गृह मंत्री ने मणिपुर में सुरक्षा हालात पर गहरी चिंता व्यक्त की और अधिकारियों से शांति सुनिश्चित करने के लिए कठोर कदम उठाने को कहा। ये कदम ऐसे समय उठाया गया है जब मणिपुर में हालिया दिनों में महिलाओं और बच्चों के शवों की बरामदगी के बाद हिंसा और विरोध प्रदर्शन बढ़ गए हैं। मणिपुर पिछले साल मई से जातीय संघर्ष से जूझ रहा है, जिसके कारण राज्य में लगातार अस्थिरता बनी हुई है। मणिपुर के मुख्य सचिव विनीत जोशी ने प्रभावित जिलों इम्फाल पश्चिम, इम्फाल पूर्व, बिष्णुपुर, थौबल, काकचिंग, कांगपोकपी और चुराचांदपुर में दो दिनों के लिए इंटरनेट और मोबाइल डेटा सेवाओं को अस्थायी रूप से निलंबित करने का आदेश जारी किया है, ताकि हिंसा को बढ़ने से रोका जा सके और शांति बहाल की जा सके।
करीब छः और सात के बीच में कुछ लोग आए थे हजारों में और ज़बरदस्ती घुसने की कोशिश किया था, गेट तोड़ा था और अंदर एमएलए के घर में, मिनिस्टर के घर में घुस गया था और अचानक से वहाँ जो तैनात हुआ था सिक्योरिटी पर्सनल्स, वो जो रेस्पॉन्सिबल ऑफिसर्स बात करने की कोशिश कर रहा था सभी को, लेकिन वो सुनने को तैयार नहीं है। लगता है तोड़ फोड़ कर, करने का मकसद में आया हुआ था, कुछ बात सुनने को तैयार नहीं था, जबरदस्ती घुस गया और अचानक से हाथ में पेट्रोल वगैरह वगैरह लेके, आग लेके जल जलाना शुरू किया।
मालूम हो कि शनिवार शाम को प्रदर्शनकारियों ने मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह के निजी आवास पर हमला करने की कोशिश की, जिसके बाद सुरक्षा बलों और प्रदर्शनकारियों के बीच झड़पें हुई। इसके अलावा हिंसक भीड़ ने मणिपुर के विभिन्न हिस्सों में नेताओं के घरों को निशाना बनाते हुए आग लगा दी। इनमें राज्य के पीडब्ल्यूडी मंत्री गोविंद दास कोंथौजम का घर, भाजपा विधायक वाई राधेश्याम, भाजपा विधायक पाउनम ब्रोजेन और कांग्रेस विधायक थोकचोम लोकेश्वर के घर शामिल हैं। अब ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि अमित शाह के मणिपुर के हालातों पर चार्ज लेने में वहां के हालात कुछ हद तक सुधर सकते हैं।